Hello students, good morning. हम पढ़ेंगे class second का chapter first, okay test book का page number 5. Okay students, तो यहाँ देखिए what rolls, what slide. Roll means क्या होता है students, किसी भी चीज़ का लड़कना, slide यानी official पटी, या किसी भी चीज़ का सरकना. तो देखिए students यहाँ लिखा, look at the picture. Some children are rolling and some are slanding things in a park. देखिए कुछ जो हैं वो roll कर रहा हैं, वो कुछ जो slanding कर रहा हैं, जो fissal ना होगा, okay. देखिए यहाँ पे हमें कुछ pictures दिखाई गई हैं, okay students. तो देखिए जो ball होगी, तो ball को हम roll कर सकते हैं, उसको सरकाने सकते हैं, जिसी यहाँ पे boy है. तो देखिए यह slides होगा, यह सरकेगा, rolling नहीं होगा, okay. इसी तरह से यहाँ पे एक box है, तो यह slide होगा, roll नहीं होगा, okay. तो roll or slide, आया समझ मैं आपको, okay students. There are some things which can roll and some which can slide. देखिए, कुछ चीज़े roll होती हैं, तो कुछ चीज़े slides होती है, okay. There are things which both roll and slide. देखिए, जो कुछ चीज़े होती हैं, वो roll भी होगी और slide भी होगी. तो यहाँ देखिए, केरम है, यहाँ पे, यह देखिए, यहाँ पे ऐसे करेंगे, तो यह slide होगा, इस तरीके से करेंगे, तो यह slide होगा, और अगर यह इस तरीके से करेंगे, तो यह roll होगा, okay students. तो आपको समझ में आया होगा, कि slide means क्या होता है, और roll means क्या होता है, okay. अब देखते हैं, things which roll, अब वो चीज़े लिखनी है, यहाँ पर write करनी है, जो roll होती होगी, और things which slide, जो roll नहीं होगी, मतलब सरकेंगी, okay, things which both, roll and slide, okay, तो देखिए, roll जो होगा, वो ball होगी, आप एक bet और ball खेलते हैं, तो आप bet से ball को जब मारेंगे, hit करेंगे, तो क्या होग वो roll होगी, okay, तो roll में क्या आजाएगा students, ball, और इसी तरह से orange, orange fruits है, तो क्या आजाएगा, fruit होता है, fruits में आएगा, orange भी जो होगा, वो roll होगा, okay students, इसी तरह से जो slides होगी, अगर आप notebook है आपकी, notebook क्या आपकी roll होगी, नहीं होगी ना slide होगी, सर के ही वो अपनी जगे से, इसी तरह से देखते हैं, बेग, बेग क्या आपका roll होगा, वो लुड़क कर नीचे आएगा, या फिर वो सरक कर नीचे आएगा, जैसे आप उसको कहीं से कोशिश करेंगे, आप उसको roll करने की, या slide करने की, तो क्या होगा, वो slide होगा, okay students, things which both roll and slide, अब ऐसी चीज़े लि होता है, जो सिक्का होता है, वो slide भी हो सकता है, और roll भी हो सकता है, वो खिसक भी सकता है अपनी जगे से, और roll भी हो सकता है, okay students, इसी तरह से glass होता है, glass है वो, सरक भी सकता है अपनी place से, खिसकेगा, या फिर roll भी होगा, वो, okay students, तो आप इस तरह से, one, two, three, जो three हैं, अब तो आपको ऐसे नेम लिखने हैं जो रोल होंगे, जो स्लाइड होंगे और जो बहुत दोनों होंगे. Okay students, अब ये आपको यहाँ पर थिरी नेम्स लिखने हैं. Okay students, my tiny tree, okay, take a sheet of paper like this. एक paper sheet लिजिए, roll the paper to make a pipe. अब उसको pipe के उसमें roll कीजिए, your paper pipe will look like this now. तो आपका paper pipe जो होगा, वो इस टाइप से दिखेगा. Use glue or tap to stick it. देखिए, आप glue और उसका, use करके उसको pipe के तरह बना लेंगे. Okay, using scissor cut strips at one end of the paper pipe. Make seven or eight cut. देखिए, एक side से आप, एक paper pipe जो आपने बनाया गया है, उसके आप seven से eight cut कर लेंगे. Okay, turn down the cut end. Okay, your tree is ready, color it. देखिए, इस तरह से ये क्या बन जाएगा, एक tree की तरह बन जाएगा. अब आप इस पे color कर लेंगे, तो ये tree बन जाएगा, जो कि आपका ready हो गया. Okay, next पे आते हैं, the tallest tower. देखिए, first let us make a tower with box. ये जो है, ये किसे बना रहा है? बॉक्स से, okay, tower बना रहा है. जो next है, let us see who can make the tallest tower. तो ये कह रहा है कि मेरा ज्यादा उंचा है. Tallest मतलब लंबा होगा, okay. I will make the tallest one. मेरा सबसे ज़ादा उपर है. देखिए, यहाँ पे कुछ match box से बनाया गया है. फिर ये इनका कुछ थोड़ा और, ये tall, okay. तो यहाँ पे ये कह रही है कि मेरा सबसे लंबा होगा. Tallest means लंबा, okay. Collect different things, such as box of different kinds. Balls, Razors, Marches, Box, ETC, okay. Attack. क्या दिया गया यहाँ पे? आपको अप क्या करना है? कि इसी तरह से कुछ चीजों को collect करना है. Collect करना है और उसके बाद में आपको tower बनाना है. ठीक है, आप अपने तरीके से कुछ collect करेंगे, different चीज़े, अलग-अलग चीज़े, okay. Okay, students, यह आपको करना है. Make your tower using different things, like only Marches, Boxes, Only Tins. या फिर आप ऐसे नहीं कर सकती कि आपने कुछ Marches, Box रख लिए, या कुछ Tins रख लिए, अलग-अलग चीज़ों से नहीं, एक ही चीज़ से आपको tower बनाना है. Now mix and make with different things, like shoe, boxes and tins together, balls and match box together. Okay, match box का use करेंगे आप, यह इसा नहीं है कि आपने कुछ अलग लिया, कुछ, जैसे match box ले लिया, आपने Marches box होता है, जो, वो, या फिर कुछ और, तो आपको एक ही चीज़ का use करके, tower को बनाना है, ओके, यहां क्या है, match box है, और razor है, ball से, यह फर्स्ट इस तरह कैसे दिया गया है आपको, Okay students, next पर आते हैं, coins play, देखे, coins के साथ, क्या करना है, try doing this with your coin, try करना है, आपको अपने coins को लेकर, ओके, यह आपका coin है, hold the coin like this, Okay, make the coins spin, does it look like a ball, देखे, अगर आप coin को आप इस तरह के से करेंगे, तो वो ball की तरह, आपका roll होगा, Okay, ball की तरह दिखेगा, does a coin roll, does it slide, try, देखे, आपका coin जो है, पीछे हमने बताया था आपको, कि वो coin जो होता है, वो roll भी होता है, और slide भी होता है, तो आपके यह try करना है, तो क्या answer क्या होगा, Yes, Okay, Can you make 1 rupee coin, stand like this, क्या मतलब इस तरह से, और इस तरह से हो सकता है यह, तो answer is, Yes, Try doing the same using, a 2 rupee coin, and a 5 rupee coin, आप एक 2 rupee का शिक्का लेंगे, शिक्का होगा coin विंज, और एक 5 rupee का लेंगे, तो आप उससे ट्राइ करेंगे, आप करके देखते हैं, कि वो इस तरह से होगा, या नहीं होगा, Okay, students,